Hello and welcome friends, सवाल यह है कि सर यह name box का क्या lab है, क्या मतलब है name box? यह name box का use किया जाए? आप देख सकते हैं कि formula bar, अब यह आपका formula bar है, formula bar at the very right side है और यहाँ पार formula bar के ठीक left side में आपको दिख रहा है name box, यह name box आपको दिख रहा है ना अब इसका क्या लाब है अब यह तो यहां cell address दिख रहा है यह पहला लाब होगा लेकिन आप जैसे ही इसको select करते हैं तो यह cell address के वाल पहला वाला दिखेगा आपको पूरा हट जाएगा लेकिन जब आप select कर रहे होंगे तो यह पूरा दिखेगा जैसे mouse का cursor जो आपने mouse का button दबाया वो छोड़ेंगे तो फिर यह इस तरीके से परिवर्टित हो जाएगा अब इसका लाब यह है कि आप किसी particular range को एक नाम देदीजे जैसे यह है ना इस पूरा range यह range select किया अब यहां पर आपको कहा जाना है formula पर जाना है ठीक है formula पर जैसे ही जाएंगे तो यहां प इतना ही part मैं क्या करता हूँ यहां से इसको border यह कर देता हूँ बना देता हूँ तकि यह पता चलता रहेगा कि इतने range का नाम प्या है average है यहां पर दिख रहा है name box में ठीक है? हमने इसको नाम भी दे दिया और यहां पर average दिख रहा है और यहां पर भी कुछ लिख देते हैं, like 5, ठीक है, अब यहां पर इसका average calculate करते हैं, is equal to average, ठीक है, तो यह आपने लिख दिया average, ठीक है, अब आपको यह पूरा range select करने के बजाए, क्या करना है, सिर्फ यहां पर दे देना है average, ठीक है, तो यहां पर आप दे दीजे average, कैसे करेंगे average, यह जो average है ना, यह इस range का नाम है, तो आप यहां आपने जैसे दिया है average, वैसे ही आप नाम दे दीजे average, तो यह इस तरीके से average नाम दे दिया आपने और enterprise करेंगे, तो इसका पूरा average calculate होकर आ जाएगा, यह देखिए, यह इसका average ही calculate हुआ है, यह जो है name box का य तुमें दे दिया गया है, ठीक है?